हेलो दोस्तों नवश्कार स्वागत आप से भी के एड्युकेशनल स्टड़ी पॉन योडूप चैनल पे थे देखिए दोस्तों SSC GD Constable एक्जाम 2023 कंटिनियों आपके एक्जाम चल रहे हैं इस स्वीडियों 10 फरवरी और शिप पेपर के बारे में बात करेंगे तो हम आपको पहले किलीर कर दूँ आज आपको कोई भी एक्जाम नहीं था फिर से आपके एक्जाम 13 फरवरी से शुरू है देखिए दोस्तों इस स्वीडियों वो कॉशन कवर करेंगे जो GD एक्जाम 2023 में लगाता रिपीट हो रहे हैं क्योंकि एक्जाम काफी लंबा चल रहे है तो डेली शुप्टों में कंटिनूसनली जो GKGS करेंट वेर हिंदी के क्वेशन रिपीट हो रहे हैं वही क्वेशन में इस वीडियो में कवर कराऊंगा तो जिन भी दोस्तों का नेक्श शिप्ट में एक्जाम है वह सभी साथी वीडियो में ध्यान से अंट तक बने रहे हैगा चली दोस्तों आज की स्वीडियो को अपने शुरू करते हैं तो चली दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं तो पहला क्वेशन आपसे पूछा गया कि वर्स 2015 में फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप का योजन कहा हुआ था तो वर्स 2015 में फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप का योजन है वो चली में किया गया था ठीक है और इसमें जो विजेता देश बना था वो बना था नाइजीरिया ठीक है तो ये भी आप next shift के लिए जरूर cover कीजेगा अगला question आपसे पूछा गया कि मुक्यबाजी का खेल किस परकार के मैदान पर खेला जाता है देखे दोस्तों जो मुक्यबाजी का खेल है ये boxing ring में खेला जाता है मुक्यबाजी लड़ाई का खेल है और एक marshal कला है जिसमें दो लोग अपनी मुठ्यों का परयोग करते क्या है लड़ते हैं तो boxing ring इस question का आपका विल्कुल right answer था अगला question पूछा गया कि अगनीपत योजना का समंद किस से है देखे दोस्तों अगनीपत योजना का जो समंद है वो भारती सेना से है ठीक है अगनीपत योजना के माद्यम से भारती सेना की तीनव शाखाओं जैसी कि थल सेना, नो सेना और वायू सेना में देश के युवाओं की भरती की जाती है ठीक है दोस्तों next question में आपसे पूछा गया किस कमपनी से गैस के रिसाव के कारण भोपाल गैस द्राजदी हुई थी तो यह हुई थी यूनियन कारबाइट कमपनी से ठीक है दोस्तों 2 दिसंबर 1984 की रात को मध्यपर्देश की राजदानी भुपाल में यून्वियन कार्बाइड कार्बाइड लिमिटेड नामा कंपनी की कीटनाशक फैक्टरी से ओध्योगिक दुरगटना के कारण जानलेवा जहरीली गैस मिथाइल आईसो साइनाइट का रिसाव हुआ था जिस कारण भुपाल गैस त्राजदी घटना घटित हुई थी अगले क्वेशन में पूछा गया वर्ष 2011 की जनगरना के अंसार भारत का जनसंख्या गनतव कितना है तो यह 382 व्यक्ति प्रती वरो किलोमेटर जहां पे सरवादिक बिहार का है उसके बाद पश्चिम मंगाल का है नियुन्तम बात करेंट और नाचल परदेश का है और दूस राजा रेड़ी, राधा रेड़ी, इंद्रानी रह्मान, यामिनीक रशन मूर्ती, अपड़ना सतीशन और हलीम खान ये भी क्या है कुछी पुड़ी नर्थ्य से संबंदित है नेक्स्ट क्वेशन पूछा गया कि वर्ष 2012 में पंजाब राज्ये के नए सीम कौन बने है त खिक है जो कि आम आदमी पार्टी के नेता है अगले question में पूछा गया कि salt pittr का रासाओनिक फॉर्मूला क्या होता है तो kno3 ये कहा है salt pittr का रासाओनिक फॉर्मूला होता है जिसे potassium nitrate यानगी सोरा नामक खनीज के रूप में पैचाना जाता है ठीक दोस्तों, अगले question म पूछा गया देखनी लोक नरते किस राजय से संबंदित है तो ये गोवा से संबंदित है इसके लावा ढालो फुकदी तरंगमेल शिगमो देखनी तोंगया मेल कोली मोधनी घोडे मांडो आदी ये क्या है गोवा के परमुख लोक नरते रूप है अगले क्वेशन में अगले क्वेशन में पूछा गया तक ठोक तसे चू किस राजय का त्योहार है तो ये त्योहार भारत के लद्दाक से संबंदित है अगला क्वेशन पूछा गया कि बकसर का यूद किस वर्स हुआ था तो बकसर का यूद 1764 में हुआ था बंगाल के नवाव मीर कासिम अगले क्वेशन में पूछा गया कोलेरू जील किस राजय में स्थित है तो ये आंदर परदेश में स्थित है ठीक दोस्तों तो आंदर परदेश इस क्वेशन का आपका बिलकुल राइट अंसर था अगले क्वेशन में आपसे पूछा गया कि निमल लिखित में से कौन सा जील सुमेलित नहीं है ठीक है तो डल जील जम्मू कश्मीर देखे दोस्तों वूलर जील जम्मू कश्मीर में है और ये भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की जील है बैरिनाग जील जम्मू कश्मीर में है मानस बल जील जम्मू कश्मीर में है रासमन जील राजस्तान में है पिछोला जील राजस्तान में है, सामबर जील राजस्तान में है, और साथ ताल जील कहां पे है, उत्रा खंड में स्तीत है, ठीक दोस्तों, तो ये बात आपको ज्यान में रखने हैं, अगले question में पूछा गया, एना कोंडा किस परकार के वन में पाय जाते हैं, देखे दोस्त तो जाती के अधार पर सरपरतम जनगर्ना की शुरुआत केरल राज्ये ने की थी, अगले question में पूछा गया, वासको डिगामा वर्स 1498 में कहां पे आया था, तो ये कालिकट केरल में आया था, जो की एक पूर्तगाली नाविक था कौन, वासको डिगामा, ठीक है, अगले question में पूछा गया, भारत में हरित क्रांती की शुरुआत का बुई थी, तो 1960 के दर्शक में हुई थी, ठीक है, 1965-68 में हुई थी, जिसमें गेहू अचावल के उत्पादन पर क्या है, फोकस किया गया था, भारत में हरित क्रांती के जनक कोन है, MS, स्वामिनाथन है, और 207 पर को अपनी 2021 की एमूरत सांसकर्तिक विरासत की सूची में शामिल किया है, अगले क्वैशन में पूछा गया, कि महत्मा गांधी जी को राश्टर पिता की उपादी की स्वस्थ दी गई, तो 1944 में, 4 जून 1944 को सुभाष चंदर बोस्त ने, सिंगापूर रेडियो से एक इस परशारित करते हुए महत्मा गांधी को देश का पिता, यानि की राश्टर पिता कहकर संबोधित किया, बाद में भारत सरकार ने भी इस नाम को क्या है, मान्यता दे दी, अगले क्वैशन में पूछा गया, किस राजे की सरकार ने भारत के पहले जीन बैंक की अगले क्वैशन में पूछा गया, कि वर्स 2022 में यूपीसी के अध्यक्षपत पर किसे निक्त किया गया, डॉक्टर मनोस सोनिकूर, ठीक है, दोस्तों, यूपीसी की जो सदश्य होते हैं, ठीक है, वो परतेक 6 वर्स का उनका कारेकाल होता है, या फिर 65 वर्स, जो भी इनमें से पहले पूरण हो जाए, उन तक इनका कारेकाल बना रहता है, अगले क्वैशन में पूछा गया, कि भारत वे पाकिस्तान के बीज, सीमा रेखा को क्या कहते हैं, तो इसे रैड क्लिफ रेखा के नाम से जाना जाता ह अगले क्वैशन में आपसे पूछा गया, एललीनो का समन्द की स्वहादीप से है, तो इसका समन्द दक्षिन अमेरिका से है, तो दक्षिन अमेरिका इस क्वैशन का आपका विलकुल राइट अंसर था, अगले क्वैशन में पूछा गया, योजना अयो के द्वारा चिन हि और परमानू करमांग कितना है तो परमानू करमांग है 22 अगले question में पूछा गया कि निमन में से कौन बिलेडिर्स का खिलाडी है तो पंकज अडवानी आपका राइटन सरता गीत सेथी पंकज अडवानी अधित्यमेता सोरो कोठारी चित्रा मैगमी राज ये क्या है बिलेड इसके खिलाडी है अगले question में आपसे पूछा गया कि शेरसा सूरे ने दिल्ली पर कब श्याशन किया तो पंदरा सो चालिस से पैंतालिस तक ठीक है तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है और पंदरा सो उन्चालिस इस्वी में चोसा का एम पंदरा सो चालिस इस्वी में बिल्ग्राम या कनोज के युद जीतने के बाद शेरसा पंदर सो चालिस इस्वी में दिल्ली की गद्धी पर बैठा था अगले question में पूछा गया कि नीमन में से कौन कारेपालिका का परमुक होता है तो परधान मंत्री वै मंत्री परिशद भारत में संगिया कारेपालिका का स्वेधानिक परमुक राष्टपती होता है के इंदर की समस्त सक्तियां राष्टपती में क्या है निहीत होती है अगले question में पूछा गया आईपियल 2022 का फाइनल मुकाबला की स्टेडियम में हुआ था तो नरेंदर मोदी स्टेडियम में जहां पे गुजराट टाइटन और राजस्तान रोयल के बीच फाइनल मुकाबला हुआ जिसमें गुजराट टाइटन्स को जीत मिली अगले question में पूछा गया आवगादरो नितांग के बारे में कौन सा कथन सही है किसी भी गैस के एक ग्राम अनू भार में अनू की संक्या समान होती है इस संक्या को ही अधिकार के तैद किसकी जांच करने का रजिस्ट्री को आदेश दिया तो ये दिया था भूल जाने के अधिकार का जो कि इस question का राइटन्स हर था अगले question में पूछा गया पूंजिगत लाब कौन सा है देखिए दोस्तों पूंजिगत लाब उस रासी को का जाता है जो प कम शाक्षरता दर किस राजी की है तो सबसे जो कम शाक्षरता दर है वो भारत के बिहार राज्य की है अगले question में पूछा गया सबसे अधिक ठंडा जलवायू छेतर कौन सा है तो ये है टुन्रा जलवायू छेतर टुन्रा बायों में सबसे ठंडा है यह कम मात्रा में वर् क्या है फैला हुआ है तो आज की स्वीडियों सबींपर्ण question कवर कर लिए जो नेक्क शेट में डेफिनिली पूछे जाएंगे वीडियो के आंद देगा धन्यवाद पसंद आई लाइक और शेट जरूर करें